नमस्कार दोस्तों, ये डिक्टेशन 120 वर्ड पर मिनट की रहेगी। इसमें प्रतिलेखन संख्या 27, 28, 29 रहेगा। ये उच्च गति अभ्यास खंड थर्ड से डिक्टेशन है, आपको ध्यान से लिखना है। दोस्तों अगर आपके वीडियो में ऐड आता है तो आप लोग उसको स्किप मत कीजिए, आप पूरा ऐड देख सकते हैं या फिर ऐड में क्लिक भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं। थ्री टू वन स्टार्ट। महोदय, आज देश में राष्ट्रभाषा के लिए अन्य संगठन भी प्रयासरत हैं। यह एक अच्छी बात है। समय समय पर एक होकर आवाज़ उठानी होगी ताकि शासन में बैठे हुए गूंगे अंधे लोग जागृत हों। आज आवश्यकता है मिलकर काम करने की। हमारा संगठन अच्छा, तुम्हारा नहीं, यह भाव राष्ट्र के हित में नहीं। जितने भी संगठन आज काम कर रहे हैं उन्हें अपने अपने क्षेत्र में प्रभावी ढंग से आगे बढ़ना चाहिए। जैसे भारतीय युवा अधिवक्ता मंच ने संपूर्ण न्याय पालिका के हिंदीकरण की मांग उठाई है, उसी प्रकार से अन्य संगठनों को राष्ट्रभाषा हिंदी को सम्मान दिलाने के लिए कमर कसना चाहिए और अपने अपने क्षेत्र में विधायक सांसदों को निवेदन करें कि हमारी बात को आप प्रखरता से विधानसभा लोकसभा में उठाएं, तभी समग्र देश में हिंदी के हित में एक वातावरण बनेगा। स्वयं त्याग करना होगा, बिना त्याग के यहाँ कुछ नहीं हुआ है और न ही कुछ आगे होगा। स्वतंत्रता कैसे मिली सभी जानते हैं। एक सज्जन हिंदी की अच्छी बहस कर रहे थे, जब उनके बच्चों के बारे में पूछा गया तो पता चला कि वह कॉन्वेंट में दाखिला दिलाते हुए उन्हें अंग्रेज बना रहे थे। फिर हिंदी की बात ऐसे लोगों द्वारा करना ठीक नहीं, स्पष्ट व्यवहार होना चाहिए। आज देश में भाषा की समस्या नित कठिन बनती जा रही है। जिस क्षेत्र में देखो उधर अंग्रेजियत का बोलबाला है। रेडियो टीवी क्या अंग्रेजी को कम परोसते हैं, सभी अंग्रेजी की जय बोलते हैं। यह नीति देश के हित में नहीं। नेताओं को भी अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। वोट हिंदी में मांगते हैं, फिर काम अंग्रेजी में क्यों? एक एकांत में विचार करें। राष्ट्र के हित में अब अधिक खिलवाड़ पसंद नहीं। हिंदी प्रेमी संगठनों को भी अब शीघ्र सक्रिय होना चाहिए और अपने अपने क्षेत्रों में हिंदी भाषा को सम्मान दिलाएं। भारतीय संस्कृति और हिंदी भाषा को किसी भी तरह अपमानित न होने दें। आज पाश्चात्यता का प्रहार हमारे देश पर हो रहा है और फिर भी हम हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहें तो इससे बड़ा दुर्भाग्य और क्या होगा। देश के सभी अभिवक्ताओं से विनम्र प्रार्थना है कि वह अपनी बात हिंदी में करें एवं समस्त कार्यवाही को वह अपनी राष्ट्रभाषा में ही अपनाएं। उनका यह तर्क हो सकता है कि अंग्रेजी के बिना कुछ नहीं होगा, किंतु यह एक भ्रम है। कई वरिष्ठ अधिवक्ता हिंदी में बहुत अच्छी वकालत करते हैं और अधिक सफलता भी उन्हें प्राप्त होती है। जो लेखक हैं उन्हें हिंदी में अधिनियमों को सरल रूप में लिखना चाहिए, तभी इस राष्ट्र का गौरव बढ़ेगा। नकलची बनकर देश का स्वाभिमान कोई भी कभी भी ऊंचा नहीं कर सकता। आज समय की मांग है कि अपनी अस्मिता को बचाओ। विदेशी भाषा से इतना प्यार मत करो कि अपनी संस्कृति, सभ्यता, भाषा की मर्यादा ही नष्ट हो जाए। यह भारत देश अपना है, मिलकर विचार करें कि इसे महान कैसे बनाया जाए। हम कुछ नहीं कर सकते, ऐसा विचार ठीक नहीं। महोदय, हम क्या नहीं कर सकते, ऐसा विचार राष्ट्रहित में सभी को करना है। सभी प्रयास करें कि अधिक से अधिक निर्णय हिंदी में लिखे जाएं। इसमें कुछ कठिनाई हो सकती है, लेकिन उस कठिनाई को सरल करना अपना ही काम है। जब देश की अस्मिता पर गहरी चोट हो रही है, तब हम क्या मौन होकर चलते रहेंगे? अपनी बात अपने ढंग से कहनी ही होगी। नौकरी लगे या चली जाए, इसकी चिंता नहीं। इस प्रकार से जब आप सभी मिलकर विचार करेंगे तो फिर संपूर्ण न्याय पालिका के लिए आंदोलन चलाने की ज़रूरत नहीं। अपने राष्ट्र में अपनी भाषा के लिए ही आंदोलन करना ठीक नहीं है, यह भी सभी के लिए लज्जास्पद बात है। आप लोग आज से ही राष्ट्रभाषा के लिए अपना अद्वितीय प्रयास करेंगे, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है। जनता जनार्दन से बढ़कर कोई नहीं, उसकी शक्ति जागृत हो जाती है तो विशाल समस्याएं क्षण भर में समाधान के दरवाजे पर अपनी दस्तक देती हैं। कई ऐतिहासिक परिवर्तन हुए हैं जनता के द्वारा आज उनमें से भी प्रार्थना है कि देश के सामने अगर कोई गंभीर चुनौती है तो वह है राष्ट्रभाषा की। इसके लिए सभी को एकमत होकर गुलामी की भाषा को भगाना है। अपनी भाषा का आए दिन अपमान हो रहा है। इस देश का किसान मजदूर वर्ग अंग्रेजी बोलने वालों के सामने अनपढ़ गंवार कहा जाता है, जबकि इस देश का मजदूर किसान सच्चा आधार है। जनता जनार्दन तुम जागो और ऐसा जागो कि हिंदी राष्ट्रभाषा का सम्मान हर क्षेत्र में हो, चाहे वह कोई सा भी क्षेत्र हो। आज तुम्हारे साथ अन्याय हो रहा है। बड़े बड़े लोग भ्रष्टाचार के बल पर अपने बच्चों को विदेशों में पढ़ा रहे हैं और तुम्हारी अपनी संतान आज भी निरक्षर है। स्वयं जागृत करना होगा, तभी तुम्हारा यह देश भारत रहेगा, अन्यथा इंडिया हो जाएगा। राजधानी दिल्ली में इंडिया गेट बनाया गया है, उसे हिंदुस्तान का दरवाज़ा नहीं कह सकते, क्योंकि अंग्रेजी बोलने वाले लोग मूर्ख कहेंगे। न जाने हम भारतवासियों को कितने प्रकार से भ्रम में रखा गया है ताकि यह सच्चाई की चौखट तक नहीं पहुंच सके, बल्कि ऐसा प्रयास किया जा रहा है कि भारत को आर्थिक रूप से फिर गुलाम बना दिया जाए, ताकि फिर यह अपनी बात अपने ढंग से न कर सके। भारतीय इतिहास इसका साक्षी है कि यहाँ पर वीरों की, विद्वानों की कमी नहीं है। मेरा अपना मानना है कि नित्य विद्वान और वीर इस धरा की गोद में जन्म ले रहे हैं, लेकिन वायुमंडल में धुंधलाती काली पाश्चात्य सभ्यता ने उन्हें भीरू बनाने का जो षड्यंत्र पूर्वक बिगुल बजा रखा है, उसके कारण आज हमारे भाई बहन अपनी पहचान संस्कृति सभ्यता से भी दूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। एकात्मकता की शक्ति देश से क्षीण हो रही है। देश सेवा के लिए कोई विचार नहीं करना चाहता, क्योंकि उसकी मानसिकता वर्तमान में सुख वैभव को बटोरने में लगी है, किंतु अंत में उसे मिलता कुछ नहीं है। महोदया, यह बड़ी अजीब बात है कि समाज के जिस वर्ग ने इस पूरे समाज को सर्वाधिक सेवा की हो, वह उन्हीं लोगों द्वारा सर्वाधिक प्रताड़ित किया गया। यह कैसी विडंबना है जब सदियों से पीड़ित और शोषित दलितों ने अन्याय, अभाव और अज्ञान के खिलाफ संघर्ष किया, उससे मुक्ति पाने का प्रयास किया, तब तब उन लोगों को कठिनाई हुई जिनके निजी स्वार्थ पर चोट पहुंचती थी या जो सदियों से उनका शोषण कर रहे थे। यही कारण है कि हिंदुस्तान में जहाँ भी दलित वर्ग के लोगों ने आत्मसम्मान के लिए आगे कदम बढ़ाने की कोशिश की, उनको अपमानित होना पड़ा, प्रताड़ित होना पड़ा। अतीत में जो भी घटनाएं घटी हैं वे सब निंदनीय हैं, लेकिन उनका सहारा लेकर जो कुम्हेर में हुआ उसके लिए प्रशासन को या राज्य सरकार को दोषी न ठहराया जाए, यह बिल्कुल तर्कसंगत नहीं है। महोदया, नारायणपुर की एक घटना ने झकझोरा है। हालांकि यह एक छोटी घटना थी, लेकिन अगर एक व्यक्ति की भी जान जाती है तो बदकिस्मती होती है, इसलिए मैं छोटी घटना नहीं कहूँगा। उसमें उत्तर प्रदेश की सरकार को बर्खास्त कर दिया गया। महोदया, अभी कुछ वर्ष पहले इजराइल के सैनिकों ने लेबनान में बीएलओ शरणार्थियों के दो कैंपों में महिलाओं और बच्चों पर जब आक्रमण किया तो इजराइल के यहूदियों ने राजधानी तेल अबीब में प्रदर्शन करके प्रधानमंत्री को मजबूर कर दिया कि रक्षा मंत्री त्यागपत्र दें। उनका तर्क था कि अगर हम आज निहत्थे लोगों की हत्याएं कर रहे हैं तो हम में और हिटलर में क्या फ़र्क था जो यहूदियों की हत्या कर रहा था। इसलिए मैं माननीय गृह मंत्री जी से यह कहना चाहूँगा कि जो यह बयान दिया गया है, यह राजस्थान सरकार का बनाया हुआ बयान है और मैं कई दिनों से देख रहा हूं कि चाहे अयोध्या का प्रश्न हो, चाहे राजस्थान का प्रश्न हो, चाहे कोई प्रश्न हो, केंद्र की सरकार अपनी एजेंसीज का, अपने विवेक का कहीं इस्तेमाल नहीं कर रही है। जो दोषी है, जिनको दंडित होना चाहिए, जिनको सत्ता से हटाया जाना चाहिए, अगर उन्हीं की रिपोर्ट पर आप बयान करेंगे तो केंद्र की सरकार का औचित्य क्या है? इनकी जो एजेंसीज हैं उनका क्या औचित्य है? पहली तारीख से छः तारीख तक घटनाएं बढ़ती रहे, लोगों के घरों को जला दिया जाए, सैकड़ों लोग बेघर बार हो जाएं और इसके बाद भी किसी अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई न हो, किसी अधिकारी को जेल न भेजा जाए, किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। महोदया, यह एक ऐसा प्रश्न है जिस पर बड़ी लंबी बहस हो सकती है। इतना दर्दनाक यह मामला है कि आदमी जब भावुक हो जाता है और जब रोका जाता है तो भाई अजीत जोगी की तरह कभी-कभी ऐसा होता है कि अध्यक्ष को अच्छा नहीं लगता है। इसलिए मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, सिर्फ यह कहना चाहता हूँ कि केंद्र सरकार अपने विवेक का इस्तेमाल करे। स्टॉप।